की खूबसूरत एक्ट्रेसेस KARISHMA KAPOOR ने कई सालों तक सिनेमा पर राज किया है। फैंस उनकी फिल्म देखने के लिए बेताब रहते थे। आज हम आपको बताएंगे कि KARISHMA KAPOOR की शादी के बाद उनके हनीमून पर उनका सौदा किया गया था और यह सौदा उनके पति ने खुद किया था। 25 जून 1974 को मुंबई में जन्मी बॉलीवुड अभिनेत्री KARISHMA KAPOOR ने इंडस्ट्री में खूब नाम कमाया। KARISHMA KAPOOR फिल्म इंडस्ट्री के उस परिवार से संबंध रखती थी जिनका लगभग पूरा परिवार फिल्मों में छाया हुआ है। पृथ्वीराज कपूर, रणधीर कपूर, शशि कपूर, शम्मी कपूर, ऋषि कपूर सभी ने फिल्म में अपनी पहचान बनाई है। करिश्मा का अफेयर अभिषेक बच्चन के साथ था। दोनों ने पांच साल तक एक दूसरे को डेट किया और उनकी सगाई भी हो गई। जया बच्चन ने तो करिश्मा को सबके सामने अपनी बहू बता दिया था।
Randhir and Babita Kapoor, and to be my daughter-in-law KARISHMA KAPOOR.
हालांकि किसी वजह से ये रिश्ता टूट गया और करिश्मा अभिषेक हमेशा हमेशा के लिए अलग हो गए थे। उनके अलगाव से कुछ वक्त के लिए कपूर और बच्चन परिवार में तनाव भी आ गया था। करिश्मा की शादी अंततः sanjay kapur से हुई, जो दिल्ली में एक बिजनेसमैन थे। वह उनके साथ शादी के बाद दिल्ली ही शिफ्ट हो गई। sanjay kapur खुद पहले से तलाकशुदा थे। करिश्मा और संजय की शादी का अंत 2016 में हो चुका था। करिश्मा ने उसके बाद अपने पति पर कई आरोप लगाए थे। उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान कहा था कि उनके पति उनसे शादी करने के बाद भी अपने पहली पत्नी के साथ रहते हैं। करिश्मा ने यह भी कहा था कि उनके हनीमून पर उनके साथ घिनौना काम किया जाने वाला था। उनके पति sanjay kapur ने उनका सौदा कर डाला था। करिश्मा के अनुसार संजय ने अपने दोस्तों के साथ करिश्मा को सोने पर मजबूर किया था।
और तुम्हें थाउजेंड, टू थाउजेंड, फाइव थाउजेंड जितना मनी चाहिए ले जाओ।
मुझे सिर्फ हजार रुपए चाहिए।
Come on, take it.
जब करिश्मा ने इसका विरोध किया तो उन पर संजय द्वारा हाथ भी उठाया गया था। शादी के बाद कई मुश्किलों से करिश्मा को गुजरना पड़ा था। अब करिश्मा संजय से बिल्कुल अलग हैं और अपने बच्चों के साथ रहती हैं। तो ये थी हमारी आज की कुछ खास पेशकश। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।